इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। ओल्मटो और एम टैबलेट में दो दवाएं हैं, ये दोनों ही उच्छ रक्चाप को नियंतरित करने में मदद करती हैं। रक्चाप को कम करने से आपको भविश्य में दिल का दौरा या स्ट्रोक होने के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है। ओल्मटो और एम टैबलेट को खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है। हाला कि बहतर होगा कि इसे नियमित रूप से प्रती एक दिन एक निश्चित समय पर लें, जैसा कि आपके डौक्टर ने बताया है। खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रती कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। आपको ठीक महसूस होने पर भी यह दवा लेते रहना महत्वपूर्ण है। आपके रक्चाप को कम करके यह आपके दिल के दौरे या स्ट्रोक के जोखिम को कम कर रहा है इसलिए इसे तब तक लेना बंद न करें जब तक कि आपका डॉक्टर आपको न कहे सक्रिय रहने, धूंडपान बंद करने और कम नमक और कम वसा वाले आहार खाने से आप अपनी जीवन शेली में कुछ बदलाव करके इस दवा को बहतर धंक से काम करने में मदद कर सकते हैं इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में आपकी टखनो या पैरों में सूजन यानि की एडिमा, नीद आना, चक्कर आना, सिर्दद, स्वाद में बदलाव, पेट खराब होना और थकान शामिल हैं चुंकि इस से तंद्रा और चक्कर आ सकते हैं, इसलिए गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें एकाग्रता की आवशक्ता हो जब तक कि आप यह न जान ले कि यहाँ आपको कैसे प्रभावित करता है अपने चिकित्सक से बात करें यदि कोई दुशप्रभाव आपको परेशान करता है या दूर नहीं होता है इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किड्नी या लीव की कोई समस्या है या गंभीर निर्जली करण है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए इस दवा का उपयोग करते समय आपके रक्चाप की नियमित रूप से निगरानी की जाएगी और आपके गुर्दे के कारे की भी जाँच करने की आवशकता हो सकती है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद